हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और वीकली करंट अफेयर आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। 26 December है आज, संडे का दिन है और वीकली करंट अफेयर हम करने वाले हैं। आप सभी के लिए टेलीग्राम चैनल पर क्विज अपलोड कर दिया गया है, वहां जाकर आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। इस लेक्चर की pdf भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। सभी को टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का session. First question is ICC under 19 cricket विश्व कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर है वेस्ट इंडीज। भारत ने दो बार क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता है, एक 1983 में और एक 2011 में। और जो आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 है वो वेस्ट इंडीज के अंदर होने वाला है। सेकंड क्वेश्चन है, ब्रह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो ये बने हैं अतुल दिनकर राणे। ब्रह्मोस मिसाइल की बात करें तो ब्रह्मोस मिसाइल को रूस व भारत मिलकर निर्मित कर रहे हैं और जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गणित दिवस 2021 कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 22 December को। अगला क्वेश्चन है, महिलाओं और बालिकाओं को निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन वितरण के लिए उड़ान योजना को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? तो ये शुरू किया है राजस्थान की सरकार ने। और एक केंद्र सरकार की उड़ान योजना भी चल रही है, उसका फुल फॉर्म है उड़े देश का आम नागरिक। उसमें क्या है, सस्ते टिकट वाली फ्लाइट चलाई जाती है, लेकिन यह है राजस्थान की उड़ान योजना। और ये क्यों चलाई गई है? मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने महिलाओं की बेहतर सेहत के लिए ये योजना चलाने का निर्णय किया है। अगला क्वेश्चन है, ओडिशा के मुख्यमंत्री ने किस नदी पर राज्य के सबसे लंबे पुल टी सेतु का उद्घाटन किया है? तो ये किया है महानदी के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, चीन में भारत के अगले राजदूत कौन बने हैं? तो ये बने हैं प्रदीप कुमार रावत। प्रदीप कुमार रावत भारत व चीन के बीच लद्दाख विवाद को सुलझाने का प्रयास करेंगे। और आपको बता दें कि चीन में विंटर ओलंपिक गेम्स भी होने वाले हैं जो 4 फरवरी 2022 से स्टार्ट होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने 25 December को फ्री स्मार्टफोन योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो ये की है उत्तर प्रदेश सरकार ने। इसका करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश। और स्मार्टफोन की बात करें तो जब फोन में कंप्यूटर की कैपेसिटी आ जाती है तो उसे स्मार्टफोन कहा जाता है। भारत में 100 में से केवल 38 लोग ही मोबाइल फोन का अच्छे से यूज करना जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा क्रिकेट खिलाड़ी अपने टेस्ट कैरियर में 100 बार नॉट आउट रहने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया है? तो ये बन गए हैं जेम्स एंडरसन, जो इंग्लैंड के खिलाड़ी है।
नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम ने भारत में किसके साथ स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है नीति आयोग। और नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं और इसका जो गठन है वो 1 जनवरी 2015 को किया गया था। नीति आयोग, नीति का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य मॉब लिंचिंग की रोकथाम के लिए बिल पारित करने वाला तीसरा राज्य बन गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है झारखंड। अब मॉब लिंचिंग क्या होती है? भीड़ के द्वारा किसी व्यक्ति की हत्या करना मॉब लिंचिंग कहलाती है। और पश्चिमी बंगाल, राजस्थान के बाद ऐसा कानून पारित करने वाला जो झारखंड है वो तीसरा राज्य बन गया है। अगला क्वेश्चन है, खेल को बढ़ावा देने के लिए खेल नर्सरी योजना 2022 और 23 को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? तो ये स्टार्ट किया है हरियाणा सरकार ने। इसका करेक्ट आंसर है हरियाणा। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी को गोल्डन पिकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है सेल को। अगला क्वेश्चन है, न्यू लैंड तिसेमेन्यू चुमुकेदिमा किस राज्य के तीन नए जिले बने हैं? तो ये बने हैं नागालैंड के। और ये तीन जिले बनने के बाद में अब यहाँ पे जो जिलों की संख्या है वो पंद्रह हो गई है। BBC sports personality of the year 2021 का पुरस्कार किसने जीता है? तो ये जीता है एमा रादुकानु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता और मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है हैदराबाद, तेलंगाना। सुशासन सप्ताह 2021 कब से कब तक मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 20 से 25 दिसंबर के बीच में। 100 परसेंट कोविड 19 टीकाकरण का लक्ष्य प्राप्त करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है अंडमान एंड निकोबार। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने गांधी टोपी गवर्नर पुस्तक का विमोचन किया है। इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक को लिखा है डॉक्टर यारलागड़ा लक्ष्मी प्रसाद ने। Humanitarian assistant and disaster relief अभ्यास पैनेक्स 21 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है महाराष्ट्र के पुणे में। किस भारतीय को बैडमिंटन विश्व महासंघ ने अपने एथलीट कमीशन का सदस्य नियुक्त किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है पीवी सिंधु को किया है। गैब्रियल बोरिक किस देश के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ये चिली के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं और इनकी जो एज है वो 35 इयर्स है। युवाओं को खेल गतिविधियों से जोड़ने के लिए सहाय योजना को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? तो ये किया है झारखंड सरकार ने। और झारखंड के नक्सल प्रभावित जिलों में युवाओं को खेल गतिविधियों से जोड़कर रचनात्मक बदलाव की सोच के साथ राज्य सरकार ने सहाय नाम की यह योजना स्टार्ट की है।
हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो ये बने हैं अंशु किम। उत्तराखंड राज्य के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं ऋषभ पंत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस 2021 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 20 दिसंबर को। लद्दाख में कहाँ पहले रेडियो सेवा की शुरुआत हुई है? तो ये हुई है लेह के अंदर। बीडब्ल्यूएफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये बने हैं किदाम्बी श्रीकांत। अंतर्राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो यह हुआ है उत्तराखंड के हल्द्वानी के अंदर। 2021 पैरा ओलंपिक स्पोर्ट्स अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण का सम्मान किसने जीता है? तो ये जीता है अवनी लेखरा ने। हाल ही में किस राज्य में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने स्किल यूनिवर्सिटी की स्थापना के लिए 112 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो ये मिल, जो मंजूरी मिली है वो असम के अंदर मिली है। मेट्रोमैन के नाम से पहचाने जाने वाले निम्न में से किस शख्स ने राजनीति से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये की है ई श्रीधरन ने, जिनको मेट्रोमैन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत, ईरान और किस देश ने 14 दिसंबर 2021 को चाबहार बंदरगाह के उपयोग, संयुक्त उपयोग पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत, ईरान और किस देश ने 14 दिसंबर 2021 को चाबहार बंदरगाह के संयुक्त उपयोग पर बातचीत की है? तो इसका करेक्ट आंसर है उज्बेकिस्तान। भारत, ईरान और उज्बेकिस्तान ने चाबहार बंदरगाह के संयुक्त उपयोग पर बातचीत की है। जो चाबहार पोर्ट है वो भारत के द्वारा निर्मित पोर्ट है। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस राज्य के जैतापुर में छह परमाणु ऊर्जा रिएक्टर स्थापित करने के लिए सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है? तो ये दी है महाराष्ट्र में। जो जैतापुर प्रोजेक्ट परमाणु ऊर्जा रिएक्टर है वो महाराष्ट्र में लगने वाला है। इंडियाज एंशियंट लिंगेंसी पुस्तक को किसने लिखा है? तो ये लिखा है रेखा चौधरी ने। 16 दिसंबर 2021 को किस देश के जोमो सूप को यूनेस्को द्वारा अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है? तो यह है हेती का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा मुक्ति दिवस 2021 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 19 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई पीढ़ी की परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि पी का सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किया है? तो ये किया है डीआरडीओ के द्वारा किया गया है। आप सभी के लिए टेलीग्राम चैनल पर क्विज अपलोड कर दिया गया है, वहां जाकर आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हैं और लेक्चर की pdf भी आपको वहां पे मिल जाएगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तमिल थाई वाजदू को किस राज्य का राज्य गीत घोषित किया है? तो इसे किया है तमिलनाडु का राज्य गीत घोषित किया है। और जो तमिल थाई वाजदू है वो एक प्रेयर सॉन्ग है जो तमिल माँ की स्तुति में गाया जाता है और ये 55 सेकंड का सॉन्ग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, global entrepreneur of the year award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है कुमार मंगलम बिरला को इससे सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यू गवर्नमेंट द्वारा किए गए एक सर्वेक्षण में दुनिया के शीर्ष 20 सबसे प्रशंसित पुरुषों की सूची 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को कौन से स्थान पर रहे हैं ये? तो ये नंबर एट पे रहे हैं। और जो यू कंपनी है वो एक डेटा एनालिटिक कंपनी है। और टॉप थ्री की बात करें इस लिस्ट में तो फ़र्स्ट नंबर पे रहे हैं बराक ओबामा जो अमेरिका के पहले राष्ट्रपति रह चुके हैं, बिल गेट्स जो अमेरिकी जो कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट उन उसके फाउंडर है। तीसरे नंबर पे रहे हैं चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपर टाइफून राय ने किस देश को प्रभावित किया है? तो ये किया है फिलीपींस को। इसका करेक्ट आंसर है फिलीपींस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 2021 कब मनाया गया है? तो वो मनाया गया है 18 दिसंबर को। टाइम मैगजीन ने एथलीट ऑफ द ईयर 2021 किसे चुना है? तो ये चुना है सिमोन बाइल्स को। नेशनल एनर्जी कंजर्वेशनल अवार्ड से किस राज्य को सम्मानित किया गया है? तो ये राजस्थान राज्य को सम्मानित किया गया है। निजी इस्तेमाल के लिए भांग को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है माल्टा। भूटान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार नगदल पेलगी खोरलो से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है भारत के प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी को। कहाँ की सरकार ने हिंदू, उर्दू और अंग्रेजी में त्रिभाषी भूमि पासबुक जारी करने का फैसला किया है? तो ये किया है जम्मू एंड कश्मीर की सरकार ने। अगला क्वेश्चन है, बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक सूचकांक 2021 को किसने जारी किया है? तो ये जारी किया है economical advisory council to the prime minister. अगला क्वेश्चन है, नाइटहुड की उपाधि से किस एफ वन रेसर को सम्मानित किया गया है? तो ये किया है लुइस हैमिल्टन को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य को छूने वाले दुनिया के पहले अंतरिक्ष यान पार्कर सोलर प्रोब को किस स्पेस एजेंसी ने विकसित किया है? तो ये विकसित किया है नासा ने। नासा के द्वारा ये विकसित किया गया है। जो जाक्सा है वो जापान की स्पेस एजेंसी है और जो इसरो है वो इंडिया की स्पेस एजेंसी है, सीएसए कनाडा की स्पेस एजेंसी है और जो पार्कर सोलर प्रोब है वो नासा के द्वारा विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी 2021 में भारत ने कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल। हॉकी टीम ने टोक्यो ओलंपिक में भी ब्रॉन्ज मेडल जीता था 41 इयर्स के बाद में। और भारतीय हॉकी टीम को team of the year recently announce किया गया है। और भारत में हॉकी का जो जादूगर है वो मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है। 29 अगस्त को खेल दिवस इन्हीं के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। और अभी 29 अगस्त 2021 को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई पीढ़ी की प्रलय मिसाइल का प्रथम उड़ान परीक्षण किसने किया है? तो ये किया है डीआरडीओ के द्वारा। और प्रलय मिसाइल की बात करें तो ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है और ये बैलिस्टिक मिसाइल है। और इसका जो कला, इसका जो परीक्षण है वो कलाम द्वीप से किया गया है और यह है थाउज़ेंड टन तक एक्सप्लोसिव ले जा सकती है, इसकी कैपेसिटी है ये। नेक्स्ट बात करें higher Times higher education Asia award 2021 से किस संस्था को सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ओपर ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी को इससे सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय किसान दिवस 2021 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को। और चौधरी चरण सिंह जो भारत के प्रधानमंत्री रह चुके हैं, उनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में किसान दिवस मनाया जाता है। और अभी ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है। सुशासन वीक चल रहा है अभी। ट्वेंटी दिसंबर से ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर तक चलेगा ये। देश भर में नवोन्मेषकों और उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए वर्नाक्यूलर इनोवेशन प्रोग्राम को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है नीति आयोग ने। और नीति आयोग ने इनोवेशन को प्रमोट करने के लिए यह स्कीम स्टार्ट की है। और ये जो प्रोग्राम है वो इंडिया में इनोवेटर्स और एंटरप्रेन्योर्स को सेंटर द्वारा 22 लैंग्वेज में इनोवेशन इकोसिस्टम तक पहुँच बनाने में सक्षम बनाएगा। और यह जो उनकी लैंग्वेज की जो प्रॉब्लम है उसको दूर करने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजिंग में आगामी 2022 शीतकालीन ओलंपिक के लिए भारतीय दल के शेफ डी मिशन कौन बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है हरजिंदर सिंह बने हैं। और 4 फरवरी से ये बीजिंग में ये शीत का विंटर ओलंपिक स्टार्ट होने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैचलर डैड पुस्तक को किसने लिखा है? तो इसका करेक्ट आंसर है तुषार कपूर के द्वारा ये लिखी गई है। एक बुक है स्टार इन द स्काई, ये दिव्या दत्ता के द्वारा लिखी गई है। और 2016 में सरोगेसी के ज़रिए बेटे लक्ष्य कपूर के ये सिंगल डैड बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बिलियर्ड्स 2021 का खिताब किसने जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये पंकज अडवाणी ने जीता है। अब बिलियर्ड्स क्या होता है? बिलियर्ड्स के अंदर एक आयताकार टेबल होती है और एक छोटी छोटी सी बॉल्स होती है, एक लंबी छड़ी होती है जिसे क्यू कहा जाता है। तो इस टाइप का ये खेल है और इसका जो खिताब है वो पंकज आडवाणी ने जीता है। किस राज्य सरकार ने ट्रांसजेंडर को पुलिस में एक परसेंट आरक्षण देने की घोषणा की है? तो ये कर्नाटका सरकार ने की है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य की सरकार ने जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव घोषित किया है? तो ये किया है पंजाब सरकार ने। भगवान जगन्नाथ यात्रा का जो आयोजन है वो उड़ीसा के पुरी में किया जाता है और भारत के सबसे बड़े त्योहारों में से ये एक है, जहां लाखों भक्त रथ यात्रा में भाग लेते हैं। तो ये था आज का सेशन। आई होप आपको पसंद आ रहा होगा। टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करें। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में।